नमस्कार मैं हूँ चौधरी और आप देख रहे हैं HCN News राजिस्तान में कॉंग्रिस की जीत राहूल गांदी के लिए गले की हटी बंती दिखाई दे रही है जहां कॉंग्रिस के राज़्ट अध्यक्ष राहूल गांदी ने मध्यप्रदेश की कमान कमनात के हाथ सौपी है तो वहीं राजिस्तान में अभी तक सस्पेंस बरकरार है वज़ा साफ है कि जिस तरह से कॉंग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष सचिन पाइलेट ने मुख्यमंतरी बनने की जित की है वो ही कही न कहीं कॉंग्रिस के लिए खत्रे की घंटी बस्ती दिखाई दे रही है मगर इस बीच मामली में नया मोड देखने को मिल रहा है दरसल राजिस्तान में मुख्यमंतरी कौन होगा ये तैय करने के लिए राहूल गांदी ने प्रेंका गांदी से मदद मांगी है जिसके बाद प्रेंका गांदी राहूल गांदी से मिलने के लिए उनके घर पर पहुंची है आपको बदाने कि राहूल गांदी ने राजिस्तान के मुख्यमंत्री पद के दाविदारों अशुक एहलोत और सचिन पाइलेट के साथ कई बैठके की लेकिन उनके बीच कोई सहमती नहीं बन पाई है पाईलेट ने इस पद के लिए दावा किया तो वहीं राहूल गांदी के आवाज के बाहर पाईलेट के समर्थकों ने उनके समर्थन में नारेवाजी भी की है आपको क्या लगता है कि प्रेंका गांदी राजिस्तान के मुख्यमंत्री के लिए किस नेता का नाम लेंगी आप लोग अपने पसंदीदा मुख्यमंत्री का नाम कॉमेंट बॉक्स में जरूर बदाएं जो दरशक हैं नीज पहली बार देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं धन्यवार